नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Bajaj housing finance limited stock के बारे में। कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स डिस्क्लोज हो चुके हैं, तो फिलहाल अभी के टाइम रिजल्ट्स कैसे आए हैं, इस चीज़ का इफेक्ट कल के मार्केट पर कैसा रहने वाला है और अभी के टाइम कितना हमें इन्वेस्टमेंट इस स्टॉक पे बनाना चाहिए, क्योंकि लगातार कंपनी का अभी नया नया आईपीओ आया था और प्रॉफिट ज़्यादा जो है निकल के आए, धमाकेदार जो प्रॉफिट है एक एक्सपेक्टेशन से जो अधिक जो रिजल्ट्स के प्रॉफिट यहाँ पे निकल के आए हैं। क्योंकि अभी के टाइम दूसरी पहला रिजल्ट का दोस्तों दूसरी तिमाही का पहला रिजल्ट अभी कंपनी ने डिक्लेयर किया है और अभी के टाइम कंपनी ने दोस्तों एक काफ़ी शानदार प्रॉफिट बुकिंग अभी की है इस रिजल्ट के लिए, क्योंकि अभी जो total income interest income receipt के तौर पर हुई है, टोटल इनकम पर अगर हम चर्चा करते हैं तो चौबीस सौ दस करोड़ रुपए रहने वाली है और यहाँ पर रेवेन्यू ऑपरेशन से अगर हम बात करते हैं तो बाईस सौ छब्बीस करोड़ रेवेन्यू कंपनी का रहने वाला है, जो काफ़ी शानदार रहने वाला है, क्योंकि लगातार कंपनी का जो डेटाबेस था वो काफ़ी अच्छा ग्रो कर रहा था, कंपनी में सेल्स काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है और इस रिजल्ट के लिए प्रॉफिट निकल के आए हैं पाँच सौ पैंतालीस करोड़ के, जो काफ़ी शानदार रहने वाले हैं, क्योंकि कंपनी के अभी के टाइम आईपीओ के बाद पहला नतीजा रहने वाला है जो दूसरी तिमाही का रहने वाला है और शुद्ध लाभ कंपनी का अभी के टाइम इक्कीस प्रतिशत बढ़कर दोस्तों पाँच सौ छियालीस करोड़ रुपए के आसपास इस रिजल्ट के लिए रहा है, जो काफ़ी शानदार प्रॉफिट बुकिंग रहने वाली है, क्योंकि एनबीएफसी का शुद्ध लाभ अभी के टाइम जो सालाना आधार पर अगर हम बात करते हैं तो इक्कीस प्रतिशत बढ़ा है और जबकि एनआई में दोस्तों अगर हम बात करें तो कंपनी का दोस्तों अभी के टाइम तेरह प्रतिशत की वृद्धि हुई है और स्टॉक एक्सचेंज पर हाल ही में दोस्तों सूचीबद्ध होने के बाद सूचीबद्ध के बाद लिस्टिंग होने के बाद कंपनी का दोस्तों पहली तिमाही की जो आय रहने वाली है वो ऑलमोस्ट पाँच सौ छियालीस करोड़ की रहने वाली है, क्योंकि कोई कंपनी अगर मार्केट पे नए नए आईपीओ लिस्टेड हो और उसका दोस्तों पहला ही रिजल्ट काफ़ी प्रॉफिटेबल और स्ट्रॉन्ग प्रॉफिट के साथ निकल के आए तो ये चीज़ कहीं ना कहीं निवेशकों के लिए प्रॉफिटेबल रिटर्न प्रोवाइड करने वाली चीज़ निकल के आती है। और Bajaj Housing Finance ऐसी ही कंपनी अभी मार्केट से उभर के आई है, कंपटीशन में कंपनी काफ़ी अच्छी ग्रो कर रही है, कंपटीशन के चलते कंपनी का डेटाबेस भी अच्छा खासा ग्रो कर रहा है, तो इसका मतलब कंपनी का फाइनेंशियली जो डेटा है वो आगे चलकर काफ़ी स्ट्रॉन्ग बन सकता है और एक अच्छी तेज़ी हमें इस स्टॉक पे नज़र आ सकती है। फिलहाल आगे बढ़ने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। और दोस्तों इस स्टॉक में आज क्लोजिंग जो रही है गिरावट के साथ रही है, भारतीय बाजारों पर भी आज दोस्तों गिरावट रही है, पर अभी इस स्टॉक के लास्ट पिछले पांच मार्केट सेशन का डेटा अगर हम एनालिसिस करते हैं तो ऑलमोस्ट तो चार प्रतिशत का करेक्शन हमें नजर आने वाला है। लास्ट एक महीने का लगभग पंद्रह प्रतिशत से अधिक का रहने वाला है और छः महीने की अगर हम चर्चा करें तो छः महीने में सत्रह प्रतिशत से अधिक का करेक्शन रहने वाला है, क्योंकि इस स्टॉक की पिछले बावन सप्ताह की उच्चतम स्तर जो प्राइस रहने वाली है वो एक सौ अट्ठासी रुपये पचास पैसे रहने वाली है और मार्केट में कंपनी लिस्टेड जो हुई थी वो यहाँ पे रहने वाली है दोस्तों एक सौ तिरसठ रुपये से। इस स्टॉक में गिरावट अब तक दोस्तों एक सौ तीस रुपये पैंतीस पैसे तक आ चुकी है, पर अभी पैनिक वाली जो सिचुएशन है इस रिजल्ट को देखते हुए कहीं ना कहीं ख़त्म होती हुई नज़र आ सकती है और कंपनी का अच्छा खासा ग्रोथ मार्केट में एक बढ़ाती हुई नज़र आने वाली है, क्योंकि अभी लगातार कंपनी का जो डेटाबेस ग्रोथ कर रहा है, कंपनी लगातार दोस्तों जो एक स्ट्रगल की जो कहानी थी वो कंपनी के साथ नहीं हुई और कंपनी ने मार्केट में जो एंट्री मारी एक अच्छी प्रॉफिट बुकिंग वाली और उसी के बाद मार्केट में दोस्तों कंपनी अभी छाई हुई नज़र आ रही है। तो अभी के टाइम कंपनी में एक अच्छी ग्रोथ नज़र आ रही है। आगे का जो कंपनी का फाइनेंशियल जो डेटा है वो एक स्ट्रॉन्ग डेटाबेस को प्रदर्शित करने का जो कार्य है वो भी अभी के टाइम मार्केट पे नज़र आ रहा है। साथ ही साथ अभी मार्केट में दोस्तों कल के मार्केट सेशन के लिए प्री ओपन मार्केट जो डेटा है वो अभी के टाइम साढ़े दस लाख शेयर की सेलिंग पर लगी हुई है और ऑलमोस्ट पौने छः लाख शेयर दोस्तों बाइंग पर लगे हुए हैं। यानी कि कारोबार में जो उतार चढ़ाव है वो अभी मार्केट में काफ़ी देखने को नज़र आ रहे हैं। पर अभी ये स्टॉक मार्केट में कल फिर से एक अच्छी जो ग्रोथ है वो एक अच्छी तेज़ी है मार्केट में फिर से नज़र आ सकती है, क्योंकि ऑलरेडी निवेशकों को ये चीज़ पता चल चुकी है कि अभी कंपनी का प्रॉफिट साढ़े पाँच सौ करोड़ के आसपास देखने को मिला है और इतना प्रॉफिट दोस्तों पहले ही रिजल्ट में दूसरी तिमाही के अंदर ही कंपनी अगर इतना बड़ा धमाका अगर कर रही है तो आगे का डेटाबेस तो दोस्तों पॉजिटिव बनने लायक नज़र आ रहा है। और अभी के टाइम कंपनी की कुछ और बेसिक चीज़ों पर अगर हम बात करें तो कंपनी के ऊपर अभी के टाइम तिहत्तर हज़ार तीन सौ सैंतालीस करोड़ का कर्ज रहने वाला है, पर एनुअल प्रॉफिट सत्रह सौ इकतीस करोड़ का वर्तमान में भी देखने को मिल रहा है। अभी कंपनी के अंदर दोस्तों एक भी शेयर गिरवी रखे हुए नहीं है। कंपनी की ऑलमोस्ट नवासी प्रतिशत शेयर अभी के टाइम प्रमोटर्स की होल्डिंग रहने वाली है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहे हैं। डेप्थ ऑफ इक्विटी कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छी देखने को मिल सकती है इस प्राइस पॉइंट पर, पर कंपनी का ग्रोथ जो है वो तेज़ी से फाइनेंशियल सेक्टर में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि अभी नंबर वन पे देखने को मिल रही company Bajaj housing finance limited. तो कंपनी अपनी फाइनेंस हाउसिंग में भी नंबर वन बन चुकी है, क्योंकि कंपनी का मार्केट कैप दोस्तों सॉलिड अभी बन चुका है। उम्मीद करूंगा जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching this my video. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।